कि दोस्तों कैसे हैं आप सब दोस्तों हमारा कॉस्षीट का चप्टर चल रहा था कॉस्षीट में हमने यह फॉर्मेट देखा था रो मतियल मेरा कॉस्टर शीट में आपने यह फॉर्मेट देखा था रोव मारा च्ली कोस्त अधय stric अधया तुछ यह फांचर कंच्राइच कॉस्त यह एड करते थे roof कर admin overhead तो cost of production आ जाता था और add करते थे selling and distribution overhead तो total cost आ जाती थी और profit add करके हम अपनी sales amount पे पहुंच जाते थे और हमने इस पे question भी try कर लिया था question number one कर लिया इसके बाद देखो हमें इस cost sheet में कुछ adjustment और देखनी है देखो inventory जो होती है जो inventory होती है opening stock closing stock वो तीन तरीके का हो सकता है आप समने तीनो नाम सुने वे होते है एक हो सकता है raw material दूसरा हो सकता है work in progress और तीसरा हो सकता है आपका finished goods inventory जो है that is opening stock और closing stock यह तीन तरीके के हो सकते है raw material work in progress और finished goods opening stock of raw material हो सकता है closing stock of raw material हो सकता है opening stock of work in progress हो सकता है closing stock of work in progress हो सकता है opening stock of finished goods हो सकता है closing stock of finished goods भी हो सकता है यह जो cost sheet हम बनाते हैं यह तो किसी ने किसी एक particular period की बनती है मालो मैं अगर December 2018 के लिए cost sheet बना रहा हूँ तो 1st December को इन तीनों का opening भी हो सकता है और 31st December को इन तीनों का closing stock भी हो सकता है तो हमें cost sheet में इन तीनों के opening को तो add करना है और closing को minus करना है बस issue यह है कहाँ पे plus करना और कहाँ पे minus करना है issue यह है कि किस stage में मुझे इनको add करना है और किस stage में मुझे इनको minus करना है तो को सबसे बहले अगर मैं बात करूँ यह जो हमने last class में raw material consumed की बात की थी हमने जो last class में यह raw material consumed की बात की थी actual में raw material consumed की जो calculation है उसमें हम opening stock add करते हैं और closing stock of raw material minus करते हैं कैसे देखो हम आज detailed format of cost sheet की बात करेंगे detailed format of cost sheet column आपके वही दो चलेंगे particulars और amount particulars और amount सबसे पहले हमने जो direct material consumed लिखा था हमने सबसे पहले cost sheet में लिखा था direct material consumed तो actual में अगर हमारे पास question में opening और closing stock of raw material given होगे तो हम इस direct material consumed की calculation show करेंगे कैसे कैसे सबसे पहले हम consider करेंगे opening और आप अपनिंग टॉक ओ और रो मटीर और अपनिंग स्टॉक और रो मटीर इसके इसमें हम ऐड़ करेंगे पर्टेज़स लाइज हैं और आपका कोई केरीज इन्वार्ड का एक्स्पंस हुआ या फिर इसको फ्रेट इन्वार्ड भी बोला जाता है अगर ऐसा कोई खर्चा हुआ तो वो भी हम इसमें एड कर लेंगे और माइनस करेंगे क्लोजिंग स्टॉक ओफ रो मटियल क्लोजिंग स्टॉक ओफ रो मटियल यहां पर यह जो फिगर कैल्कुलेट होके आएगी कि इस फिगर इस नौन एज डिरेक्ट मटियल कंजुम्ट तो सबसे पहले तो हमने देख लिया कि इन्वेंट्री में अगर ओपनिंग और क्लोजिंग स्टॉक और रो मटियल गीवन हो तो किस तरीके से अजिस्ट्मेंट हो दी अब आप देखोगे आपने डिरेक्ट मटियल कंजुम्ट के बाद क्या किया था आपने डिरेक्ट मटियल कंजुम्ट में दो Direct Expenses तो यह आपका calculate हो किया आजाएगा Prime Cost क्योंकि Direct Material, Direct Wages, Direct Expenses इन तीनों को add करेंगे तो Prime Cost आएगी Then आपने Prime Cost में क्या किया था Prime Cost में आपने add किया था Factory Over It Factory Over It तो हमारा calculate हो कि आ रहा था factory cost लेकिन जब हम detailed format की बात करते हैं तो हम इसको बोलते है gross factory cost ग्रॉस इसको इसलिए बोला जाता है दो word होते हैं एक होते है gross एक होते है net ग्रॉस हमेशा कहता है कि इसमें कुछ adjustment बाकी है और net हमेशा complete होता है उसमें कोई adjustment बाकी नहीं होता है तो हम gross factory cost में अपनी second inventory की adjustment करते हैं that is opening and closing stock of work in progress की adjustment हम इसमें करते हैं कैसे हम gross factory cost में add करते हैं opening stock of opening stock of work in progress short में इसको WIP बोल दिया जाता है और इसमें से minus करते हैं हम closing stock of work in progress तो यह हमारा calculate होके आता है factory cost जिसको net factory cost भी आप बोल सकते हों केवल factory cost बोल दो net factory cost बोल दो एक ही बात है इसके बाद factory cost में आप as per last class add कर रहे थे office administration over it तो हम add करते हैं administration over it office over it administration over it जब आप इसमें add करोगे तो यह आपका calculate होके आएगा cost of production cost of production तो यह वो माल है जो मैंने during the period produce किया अब जरूरी तो नहीं कि सारा का सारा माल जो मैं produce करता हूँ वो बिग जाता हूँ तो हम इसमें adjustment करते हैं अपनी third inventory की और third inventory क्या है opening and closing stock of finished goods जो माल मैंने बनाया last month जो बिका नहीं होगा last month वो last month closing में बच गया होगा जो इस महिने मेरे पास opening stock में आएगा तो हम add करते हैं opening stock of finished goods जब आप opening stock of finished goods add करते हो cost of production में तो यह जो total आता है इसको बोल दिया जाता है cost of goods cost of goods available for sale कि मेरे पास इतना माल है जिसको मैं sale कर सकता हूँ लेकिन during the end of the period मैंने देखा कि यार मेरे पास तो कुछ stock माल कुछ माल stock में बच गया that is closing stock of finished goods कि मेरे पास तो यह माल बच गया तो मेरे पास था तो इतना माल बेचने के लिए लेकिन इतना मेरे पास बच गया तो बाकी मैंने क्या किया बेच दिया तो that is known as cost of goods sold यह वो माल है जिसको मैंने बेचा उसकी मेरी बनाने की यह costing गया तो लेकिन अब इसको बेचने के लिए जब मैं कुछ खर्चे करता हूं तो that is known as selling and distribution over it जो हमने last class में भी एड किये थे selling and distribution over it और जैसे ही आप selling and distribution over it एड करते हो तो यह बन जाती है आपकी total cost और total cost में आप क्या एड करते हो total cost में आप एड करते हो profit margin तो हम पहुंजाते हैं अपनी sales पे हम पहुंजाते हैं अपनी sales पे question में अगर profit given हो तो cost में profit add करके sales निकाल लो और अगर sales given हो तो cost calculate कर लो और balancing figure में आपको आपका profit मिल जाएगा तो यह हमारा एक detailed format of cost sheet है जिसमें हम last class के comparison में बात करें तो तीन तरीके की एड्जिस्ट्मेंट करते हैं inventory of raw material opening closing work in progress inventory opening closing finished goods inventory opening और closing opening and closing stock of raw material के एड्जिस्ट्मेंट स्टार्टिंग में ही raw material consume में करने तो फैक्टरी कॉस्ट के बाद आपने work in progress के adjustment करने हैं और cost of production के बाद आपने finished goods के adjustment करने हैं तीनों में ही opening add करने हैं और closing हमें minus करने हैं तो this is the detailed format of cost sheet पहले आप इसको copy करो इसके बाद कुछ और calculation देखते हैं इसको आप copy करो बाद करो बाद कर दो कर दो और भर पुट कर दो झाल इसके बाद देखो जब हम question पे move on करेंगे question में अगर कोई भी raw material का opening closing होगा question आपको उसकी amount बता देगा 20,000, 40,000 जो भी होगा इसी तरीके से अगर question में work in progress का opening और closing होगा तो उसकी amount आपको बता दीजएगे इसी तरीके से अगर finished goods का opening stroke अगर question में होगा तो इसकी भी amount आपको बता दीजएगे लेकिन कई बार क्या होता है question में closing stroke of finished goods की amount कुछ question में बताई हुई होती है जहां बताई हुई है वहाँ पो है तो हम सीधा सीधा amount यहाँ पर put कर सकते हैं लेकिन कई बार question में इसकी amount missing होती है तो उस situation में हमें closing stroke of finished goods की amount calculate करनी पड़ती है कैसे calculate कर तो उसके लिए एक formula है जो हमें यूज करना पड़ेगा calculation of calculation of closing stock of finished goods material का होगा बता दिया जाएगा finished goods होगा वो work in progress की amount बता दी जाएगी हो सकता है finished goods की amount भी बता दे बता दे तो well good लेकिन नहीं बताएगी तो हमें calculate करना पड़ेगा कैसे calculate करें इसके लिए एक formula है simple formula क्या है cost of production formula है आपका cost of production divided by number of units produced cost of production divided by number of unit produced इसका मतलब एक unit को produce करने की cost आपको पता चलजे और अगर इसको multiply कर लिया जे closing stock of finished goods की units से तो आपको आपकी closing stock of finished goods की amount पता चलजे कैसे माल लो एक लाक रुपए आपका cost of production है और 10,000 unit आपने produce की तो अगर एक लाक रुपए की cost है 10,000 unit की तो एक unit की cost हो गई 10 रुपए और अगर मैं कहता हूं मेरे पास 100 unit closing stock में बच गई तो एक unit की cost अगर 10 रुपए है तो 100 unit की cost 1000 रुपए होगी और इस amount को ले जाके हम अपन में format में amount के column में mention कर लें अकॉर्डिंगली हम अपनी cost sheet complete कर सकते हैं कई बार question में क्या होता है यह जो number of unit produced है यह जो closing stock of finished goods की units है यह भी hidden होती है missing होती है तो फिर यह unit भी हमें calculate करनी पड़ सकती है तो उस situation में यह कैसे calculate करें इसके लिए हमारे पास एक equation है equation है units produced is equal to units sold plus closing stock units minus opening stock units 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 produced is equal to units sold आपने कितनी unit बेची आपके पास कितनी unit closing stock में है और कितनी unit starting में opening stock में थी इसमें 4 तरीके की unit है produced, sold, closing stock, opening stock आपको इन में से 3 तरीके की unit बता दी जाएगी और 130 जो भी missing हो वो आप calculate कर सकते हो normally unit produced missing होती है या तो या फिर closing stock of finished goods की unit missing होती है तो इस equation से हम वो calculate करते वे चल सकते हैं cost sheet अपने को cost sheet बना के देनी है cost of material है रुपी 13 पर unit एक unit पे material की जो cost है वो 13 रुपे पर unit होगी labor की जो cost है वो है 7.5 एक unit factory ओवरेड 45,000 टोटल है administration ओवरेड 50,000 टोटल है selling overhead 2.5 पर unit sold जितनी unit आप बेचोगे दो रुपे 50 पैसा पर unit selling overhead का खर्चा आएगा opening stock of finished goods 500 unit 19.75 तो 500 into 19.75 that will be your opening stock of finished goods इसके बाद कहते है closing stock of finished goods में 250 units हैं लेकिन मुझे तो cost sheet बनाने के लिए इसकी amount चाहिए तो हम क्या करेंगे अपना formula यूज करेंगे closing stock of finished goods का cost of production divided by number of unit produced multiply by closing stock unit और accordingly closing stock की amount calculate कर लेगे last में कहते है sales जो की है हमने 10,250 unit sale की है और जिसमें हमने profit कमाया है 20% on sales sales से जितनी भी value होगी उसका 20% हम profit margin कमा रहे हैं तो हमें इस data के accordingly cost sheet बना के दें ठीक जी बनाते है answer number 2 cost sheet बनाते हैं answer number 2 हम बनाएंगे cost sheet आप question में देखोगे question में access ना तो कोई period mention है ना ही किसी company या product का नाम given है तो आप simple अपना cost sheet word यूज करके अपना format बना सकते हो दो column हम consider करते हैं one is particulars and second one is amount और सबसे पहले हम material की cost लेते हैं आप देख सकते हो question में कोई भी opening stock of raw material या closing stock of raw material या carries inward नहीं है सीधा सीधा question ने क्या कहा question ने का material की जो cost है वो 13 रुपए एक unit की है सबसे पहले हम consider करेंगे direct material question ने कहा 13 रुपए एक unit की cost है तो हमें यह पता होना चाहिए कि question में unit कितनी बनाई जा रही है अगर आप question को ध्यान से देखोगे तो question में opening stock की units given है closing stock की units given है sale की unit given है produced unit नहीं given है लेकिन अभी अभी हमने number of unit produced की equation देखी unit produced is equal to unit sold plus closing stock unit minus opening stock unit तो यह equation use करके हम अपना calculation कर सकते हैं तो काफी नीचे जाके मैं calculation कर लेता हूं working note में working note में working note number one unit produced में calculate करना चाहरा हूं तो आपकी equation आप लिखोगे units produced is equal to units sold plus closing stock units minus opening stock units question में बिल्कुल end में लिखा हुआ है हमने 10,250 units sell किये हैं हमारे पास closing stock में कितनी unit बच गई 250 और opening stock में कितनी थी 500 प्लस closing stock में unit बच गई 250 closing opening में 500 तो इसका मतलब आपने during the period जो unit produce की है वो किये 10,000 unit 10,000 unit आपने produce की एक unit को produce करने की material की जो cost है वो तेरा रुपय आ रही है तो 10,000 unit produce करने की material की cost आएगी एक लाग 30,000 रुपय direct material में आप add करते हो labor direct labor sir यहाँ पे labor लिखा हुआ है direct labor तो लिखा हुआ ही नहीं है material लिखा हुआ है direct material तो लिखा हुआ ही नहीं है तो आप यहाँ पे direct material है या direct labor क्यों ले रहे हैं जोको अगर किसी भी question में केवल और केवल material और labor की cost लिखी वी है यह नहीं बताया कि यह direct है कि indirect nature तो हम हमेशा उसको direct resume करते वे चलते हैं direct labor की question में cost given है 7.5 per unit और number of unit आप produce कर रहे हो 10,000 तो 75,000 rupees will be your direct labor पूरे question में direct expenses को लेकर कोई जिक्र नहीं है तो इन दोनों का जो addition होगा वही हमारा prime cost बनेगा 2,05,000 rupees यह हमारा prime cost आजेगा prime cost में आप add करते हो factory overhead प्राइम कॉस्ट में आप add करते हो factory overheads question में factory overhead given है 45,000 के तो जैसे ही आप यह add करोगे 2,005,000 आ गया अब मैं इसको gross factory cost बोल सकता हूं लेकिन question में work in progress नहीं होने की वज़े से इस question में gross factory cost, net factory cost, same ही चलेगा तो यह आ जाएगा हमारा factory cost factory cost में हम add करते हैं administration over it factory cost में हम add करते हैं administration over it question में administration over it given है 50,000 रुपएगा यह आगे आपका 3,00,000 रुपएगा जैसे ही आप factory cost में administration over it add करते हो तो यह total क्या बन जाता है आपका cost of production cost of production में हम कहते हैं हम करते हैं adjustment finished goods की question में आप देख सकते हो आपके पास opening stock of finished goods given है question में opening stock of finished goods given है कितना 500 unit at the rate of 19.75 500 unit at the rate of 19.75 per unit इसको जड़ा multiply करके देखो 500 into 19.75 कितना है 500 multiplied by 19.75 यह आजएगा 9875 तो यह आगे आपका cost of goods cost of goods एविलेबल फोर से हमारे पास इतना माल है जिसको हम market में बेच सकते हैं 9,875 लेकिन question ने कहा question में check करो question ने कहा कि हमारे पास closing stock of finished goods बच गया closing stock of finished goods कितना 200 unit अब उस 200 unit की amount नहीं बताई question में तो amount calculate करने के लिए आप formula यूज़ करोगे यह वाला cost of production divided by number of unit produced multiply by closing stock of finished goods unit second working note पे आ जाओ हम calculate करेंगे closing stock of finished goods की amount जिसका formula यूज़ करोगे cost of production divided by divided by number of units produced multiplied by closing stock of finished goods unit closing stock यूनिट्स देखो cost of production आप चेक करो आपने cost sheet में cost of production निकाल ली है तीन लाग रुपए cost of production आपने cost sheet में निकाल ली तीन लाग रुपए तीन लाग रुपए आपका cost of production है number of unit produced यहाँ पर हमने calculate की है 10,000 unit number of unit produced आपकी 10,000 और as per question आपके पास closing stock में बच गई 250 unit इसको अगर calculate किया जाए तो यह calculate होके आ रहा है 75,000 75,000 आपका closing stock of finished goods की amount आगे इसको आप यहाँ पर ले आओ तो यह आ जाएगा आपका cost of goods sold cost of goods sold आजाएगा आपका 309875-7500 302375 ज्यान रखना यह figure minus है बहुत सारे बच्चे calculation करते वक्त इसको plus कर लेते हैं और answer match नहीं होता cost of goods sold में as per format हम add करते हैं selling over it question में देखो question ने का 2.5 per unit sold 5.5 रुपए selling over it है वो भी जितनी unit हमने बेची है उस पे और आपने unit बेची कितनी है दस सेजार दो सो पचास question में given है दस सेजार दो सो पचास unit आपने sale की है तो यह आगया 2.5 6.25 that will be selling over it तो यह आजाएगा आपका total cost total cost आगी आपकी 3,28,000 total cost आगी 3,28,000 total cost में आप add करते हो अपना profit margin profit margin तो हमारा आजाता है sales हमारा आजाता है sales question में देखो क्या लिखा हुआ इसके बारे में question का profit of 20% on sales sales का 20% profit देखो यह है sales अगर इस sales का 20% आपका profit है तो cost बच गई 80% sales is always 100% तो अगर sales का 20% profit है तो cost हो गई 80% तो 3,28,000 है 80% 3,28,000 की यह जो cost है वो है 80% तो 100% figure आजेगे आपकी इसका मतब sale होगी आपकी 4,00,000 की और इस 4,00,000 की sale का 20% 82,000 आपका profit margin होगा तो अटोमेटिकली यह आपका match कर जाएगा तो this is your answer number second जिसमें आप opening और closing stock of finished goods जो है उसका application देख पा रहे हो कि कि तरीके से हमें opening और closing stock of finished goods को cost sheet में exist करना है और किस तरीके से closing stock of finished goods की amount calculate करना है किस तरीके से हमें number of units produce calculate करना है तो this is your answer number two आपके exam का question है 2009 में पूछा गया था इसको आप copy कर सकते हैं लाउ आपक ब्लाश पर की दů leicht प्रूइक करा मुद्स को अंह प्रूई करा अंह आपके दो कर दाव डност आप आपको आपके दाफ कर दो कर दो कर दो कोश्चन नमबर थर्ड बिल्कुल सेम है जो कोश्चन नमबर सेकिंड आपने किया है इस वज़े से आप उसको होमवर्क में कर सकते हैं कोश्चन नमबर फोर देखो प्रिपेर एक कॉश्चीट अपने को कॉश्चीट बनाके देनी है फ्रॉम दा फॉलविंग डेटा टू फाइंड आउट एक तो प्रॉफिट निकालना है जब आप कॉश्चीट बनाओगे तो आपको प्रॉफिट पता तरजएगा साथ मैं आपको कॉश्च पर यूनिट कैल्कुलेट करनी देखो कॉश्च पर यूनिट की अगर मैं बात करूँ तो मैंने कॉश्च पर यूनिट का फॉर्मला बताया तो नहीं लेकिन अगर आप यह जो closing stock of finished goods है इसमें केवल और केवल इतना formula use करो multiplication ना करो तो यह क्या है यह है cost per unit अगर मैं कहता हूँ 1,00,00 रुपए की मेरी cost आई 10,000 unit को बनाने की तो एक unit को बनाने की cost क्या है 10 रुपए तो cost per unit का formula क्या हो गया cost of production divided by number of units produced लिख लो So, cost per unit is equal to cost of production divided by number of units produced यह cost per unit का formula तो copy करो आप इस question पर move on करते हैं question ने दो requirement पूछी आपसे एक तो profit निकालना है जो cost चीट से आजेगा और cost per unit हम यह formula यूज़ करके calculate करते हैं रो मटियल कंजूम्ट गीवन है 10% of factory cost तो जब factory cost आ जेगी तो जितना factory cost आएगा इसका 10% हमें office that is administration of redland selling overhead की वने 12,000 यूनिट जो आपने produce की वो तो की 4,000 लेकिन जो यूनिट sale की है आपने वो की है केवल 3600 आपने unit बनाई तो थी 4,000 बेची है केवल 3600 तो इसका मतलब आपके पास 400 unit क्या हो गई होगी बच गई होगी that will be all closing stock तो closing stock of finished goods की units question में लिखी भी नहीं है hidden है अगर आप 4,000 unit बनाते हो और 3600 ही sale करते हो तो simple सी बात है 400 unit आपके पास closing stock में बच जेए और selling price जो है एक unit का एक unit आप बेच रहे हो 100 रुपे में तो 3600 unit आप बेच रहे हो ठीक है normal simple question है बस इसमें नया point यह है कि closing stock की unit जो है वो hidden है तो हमें analyze करनी पड़ेगी कि 4000 unit अगर हमने बनाई 3600 इसेल की तो 400 unit अपने पास closing stock में बच देए तो हम बनाएंगे cost sheet profit निकालेंगे और cost पर unit भी calculate करके देए आते हैं answer पे answer number 4 format follow करेंगे heading आप लिख सकते हो cost sheet दो कॉलम में हम cost sheet बनाते हैं अपनी एक particulars और दूसरा amount सबसे बहले हम consider करते हैं row material गंजुक्ट रो मटियल कंजुम्ट क्वेश्चन में गिवन है रो मटियल कंजुम्ट वन लैक शिक्स्टी दाउसन रो मटियल कंजुम्ट में हम एड करते हैं डैरेक्ट वेजिज्ज क्वेश्चन में डैरेक्ट वेजिज्ज भी गिवन है असी जार रुपए और अगेन इस क्वेश्चन में भी डैरेक्ट एक्सपेंसेज नहीं लिखे वे कहीं भी तो यह आ जाएगा हमारा प्राइम कॉस्ट दो लाग चालिस जार रुपए दो लाग चालिस जार रुपए हमारा प्राइम कॉस्ट आ गया प्राइम कॉस्ट में हम एड किया करते हैं फैक्टरी ओवरेट कौश्चिन में देखो फैक्ट्री ओजर गीवन है सोलह हजार उपए के फैक्ट्री ओवरेट गीवन है तो यह आगए IPO लेग 58,000 और इसको आप बोलोगे फैक्ट्री कॉस्ट क्योंकि कौश्चिन में वर्क इन प्रोग्रेस तो नहीं है कि फैक्ट्री कॉस्ट में आप एड करते हूं कि एडिमिनिस्टेशन ओवरेड ओल्सो नौन एज ओफिस ओवरेड ओफिस ओवरेड कुश्चने का फैक्ट्री कॉस्ट जो कि आपकी दो लाग छपन अजार रुपए आ गई इसका 10% आपने ओफिस ओवरेड लेना है तो इसका 25,600 रुपए हमें ओफिस ओवरेड लेना है तो यह आगया अपना कॉस्ट ओफ प्रोडक्शन कॉस्ट ओफ प्रोडक्शन आगया आपका 281,600 आपका कॉस्ट ओफ प्रोडक्शन आगया अब कॉस्ट ओफ प्रोडक्शन में हम एड किया करते हैं ओपनिंग स्टॉक ओफ फिनिश्ट जो की क्वेश्चन में नहीं है लेकिन क्वेश्चन में क्लोजिंग स्टॉक ओफ फि तो वर्किंग नॉट शो कर देते हैं वर्किंग नॉट नमबर वन हमारी एक्वेशन क्या थी हमारी एक्वेशन थी यूनिट से प्रोड्यूस्ट इस इक्वल टू यूनिट सोल्ड प्लस क्लोजिंग स्टॉक यूनिट्स माइनस ओपनिंग स्टॉक यूनिट्स यू आपकी एक्वेशन थी देखो क्वेशन ने कहा हमने बनाई है चार अजार यूनिट्स जिसमें से हम 3600 यूनिट सेल कर चुके हैं क्वेशन ने ओपनिंग के बारे में तो कुछ बताया नहीं जिरो तो यहाँ पे आपका क्लोजिंग स्टॉक औफ फिनिश्ट फूर्ज आजेगा क्लोजिंग स्टॉक औफ फिनिश्ट फूर्ज आजेगा 400 लेकिन यह है 400 यूनिट्स यह है 400 यूनिट्स अब मुझे यह पता जल गया कि मेरे पास क्लोजिंग स्टॉक में 400 यूनिट है लेकिन मुझे कॉस्ट शीट में यूनिट थोड़ ना लिखनी है मुझे तो cost sheet में इसकी amount लिखनी है तो amount लिखने के लिए आपको second जो formula है आपका closing stock of finished goods वो भी apply करना पड़ेगा closing stock of finished goods का formula cost of production cost of production divided by number of units produced number of units produced multiply by closing stock units cost of production आप question में देख लो question में क्या आपनी cost sheet में देख लो cost of production आगया आपका 281,600 cost of production आपका two lag 81,600 divided by number of unit produced question में गीवन है 4000 4,000 multiply by closing stock की unit अभी अभी अमने निकाली 400 units 400 यूरे तो यह आगया 28,160 28,160 28,160 रुपए closing stock of finished goods की amount calculate हो कि आगए जो कि आप यहाँ पर लिख सकते हो 28,160 यह क्या है minus closing stock of finished goods तो यह आपका calculate हो कि आजाएगा cost of goods sold cost of goods sold आजाएगा 253,440 253,440 cost of goods sold में आप add करते हो selling overage question में selling overage की figure गिवन है 12,000 रुपए closing stock of finished goods की amount गिवन है question में 12,000 रुपए तो यह आजाएगा आपका total cost cost 2,65,440 और total cost में हम कहते हैं जब हम अपना profit margin एड करते हैं तो हम पहुंचाते हैं sales पे और इस question में आप देखोगे question में sales given है question ने कहा हम 3600 unit sale कर रहे हैं और 100 रुपए पर unit के accordingly हम 3600 unit sale कर रहे हैं और एक unit को हम बेच रहे हैं 100 रुपए में तो 3,60,000 रुपए कि आप sale कर रहे हैं sale कर रहे हो 3,60,000 की cost आई है 265,440 की तो यह जो बीच में balancing figure आ गई है यह आपका profit margin है 3,60,000 minus 265,440 94,560 यह आपका profit margin है तो this is your answer number 4 इसको आप copy कर सकते हो simple question है बिल्कुल वैसे ही चलेगा जैसे question number second आपका चल रहागा इसको copy कर वागा कर दो आपका आपका यह जढ है एसको copy कर दो झापका हंष्भी ए dif है पूँते है ढहते है झाल झाल आधे क्रेट ओपनिंग और क्लोजिंग इपनिंग अब करेंगे और वर्किन प्रोग्रेस भी नहीं आएगा। Q5 देखो, जिसमें आज जो हमने फॉर्मेट देखा था, उसका अल्मॉस्ट आपको पूरा अप्लिकेशन देखने को मिलेगा। Q5, the following information has been obtained from the records of Ajit Corporation, यहाँ पे कंपनी का नाम भी गिवन है इस बार। Q5, for the period from June 1 to June 30, 2009, period भी mentioned है, तो एक तो आपके पास 1st June 2009 का data given है, एक 30th June 2009 का data given है, अफ्कोर्स जो 1st June है, वो होगा opening और 30th June, closing, Q5, the opening stock of raw material 60,000, closing stock of raw material 50,000, opening stock of work in progress 12,000, closing stock of work in progress 15,000, Q5, the opening stock of finished goods 90,000, closing stock of finished goods 1,10,000, इस question में, closing stock of finished goods की amount given है, अपने को calculate करने की जरद नहीं पड़े, इसके अलावा, purchases of raw material during June 2009, 4,80,000, तो opening stock of raw material, plus purchases, minus closing stock of raw material, direct material, consumed हम calculate करने, wages आप add कर लोगे, prime cost आजेगी, factory over it, given है 1 lakh, administration over it, 50,000, selling and distribution over it, 25,000, और sales given है, 10,00, रुपे, तो question में, सारी की सारी amount given है, कोई units वगे रहे नहीं, तो कोई calculation नहीं, सीधा सीधा हमें, cost sheet का format follow करना है, prepare a statement, giving the following information, हमें एक statement मनाना है, जिसमें, raw material consumed, prime cost, factory cost, cost of goods sold, और profit, यह 5 चीज़े show करनी है, और cost sheet के format में, यह 500 की 500 चीज़े आपको, मिल जानी है, चलो बनाते हैं, answer number 5, इससे पहले, यह जो last question हम कर रहे थे, question number 4, question नहीं कहा था profit निकालो, निकाल दिया मैंने, question नहीं साथ में कहा था, cost per unit निकालो, तो वो cost per unit हमारा रहे गया, तो आप cost per unit निकाल लो यहाँ पर, cost per unit is equal to, formula होता है, cost of production divided by units produced, cost of production divided by unit produced, आप cost sheet में देख सकते हो, cost of production है, 281,600, और इस question में आपने unit produce की थी, 4000, 281,600 divided by 4000, एक unit की cost आजेगी आपकी, 70.4 per unit, यह आपका, fourth, जो question था, उसकी second requirement है एक तरीके से, मैं move करता हूँ answer number 5 पे, answer number 5 पे, हमें बनानी है cost sheet, अजीत करपरेशी से निए अजीत करपरेशी करपरेशी और यह विए जोन तो थाथाँन नाइन के, हमें अजीद कॉर्परेशन की कॉस्षीट बनाके देनी है वह भी एक महीने का डेटा है जूं 2009 के लिए दो कॉलम हम बनाएंगे पर्टिकुलर्स और अमॉंट सबसे पहले हम कंसिडर करेंगे रो मटियल कंजूब और उसमें हम सबसे पहले लेंगे ओपनिंग स्टॉक ओफ रो मटियल कुश्चन में ओपनिंग स्टॉक ओफ रो मटियल गीवन है सिक्स्टी दाउजन का सिक्स्टी दाउजन का परचेज़ गीवन है चार लाग असी अजार और क्लोजिंग गीवन है पचास अजार का ओपनिंग स्टॉक ओफ रो मटियल है सिक्स्टी दाउजन इसमें हम एड करेंगे परचेज़ ओफ रो मटियल परचेज़ ओफ रो मटियल गीवन है क्वेशन में चार लाग असी अजार और इसमें आप माइनस करोगे क्लोजिंग स्टॉक ओफ रो मटियल क्लोजिंग स्टॉक ओफ रो मटियल जो की क्वेशन में गीवन है फिफ्टी दाउजन तो यहां से आपके पास चार लाख नब्वेजार रुपए का रो मटियल कंज्यूम्ड आजएगा रो मटियल कंज्यूम्ड आजएगा फोर लैप नाइन्टी दॉट रो मटियल कंज्यूम्ड में आप एड करते हो डैरेक्ट वेज़िज कुश्चन में डैरेक्ट वेज़िज पेड़ गीवन है दो लाग चालीस जार रुपए दो लाग चालीस जार रुपए तो सेवन लैग थर्टी ताउजेट यह आगे आपका प्राइम कॉस्ट क्योंकि इस क्वेश्चन में भी डैरेक्ट एक्स पेंस तो है ने प्राइम कोस्ट में आप एड किया करते हैं फैक्टरी ओवरेट्स एड करेंगे फैक्टरी ओवरेड्स फैक्टरी ओवरेड गीवन एपने पास question में फैक्टरी ओवरेड एक लाग रुपए फैक्टरी ओवरेड गीवन है question में एक लाग रुपए आठ लाग 30,000 रुपए यह आगया आपका gross factory cost क्योंकि question में work in progress भी है तो हम इसमें add करेंगे opening work in progress और minus करेंगे closing work in progress दो question में opening work in progress है 12 और closing work in progress है 15 तो हम add करेंगे 12,000 और minus करेंगे 15,000 यह आजेगा आपका 8,27,000 यह आगे आपका net factory cost जिसको आप केवल factory cost लिखोगे तो भी चलेगा net factory cost में हम अपना दूसरा over rate add करते हैं that is administration over rate add करेंगे administration over rate administration over rate given है question में 50,000 रुपएगा administration over rate given है question में 50,000 रुपएगा तो यह आजेगा 8,77,000 यह आगे अपना cost of production cost of production cost of production में आप add करते हैं opening stock of finished goods opening stock of finished goods opening stock of finished goods given है question में 90,000 नबएजार रुपएगा opening stock of finished goods आ गया इस टोटल को आप बोलते हो cost of goods available for sale cost of goods available for sale यह आ गया 9,67,000 और इसमें से आप माइनस करते हैं closing stock of finished goods और इस question की अच्छी बात है question में closing stock of finished goods की amount given है एक लाग 10,000 रुपए तो इसकी आपको assets यहाँ पर कोई calculation नहीं करनी इस question में तो यह आगया 8,57 जिसको आप बोलते हो cost of goods sold cost of goods sold में आप add करोगे अपना third overhead that is selling overhead selling overhead question में given है selling and distribution overhead के नाम से 25,000 रुपए selling and distribution overheads 25,000 रुपए यह आ जाएगा आपका 8,82,000 total cost और हम कहते हैं टोटल कॉस्ट में जैसे ही हम अपना प्रॉफिट मार्जिन एड करते हैं तो हम पहुंच जाते हैं अपनी सेल्स पर और क्वेश्चन में आप देख सकते हैं आपके पास सेल की फिगर गीवन है दसलाग रुप है तो बैलेंसिंग फिगर में आपका यहां पर नेट प्रॉफिट आ जाएगा यह आगया वन लैग एटीन ताउसन की पांच रिक्वाइर्मेंट थी रो मेंटियल कंजूंड प्राइम कॉस्ट फैक्टरी कॉस्ट कॉस्ट अफ गुड्स ओल और नेट प्रॉफिट तो यह पांचों की पांचों रिक्वाइर्मेंट आपने यहां पे सैटिस्वाई कर द रिक्वाइर्मेंट आपकी नेट फैक्टरी कॉस्ट फॉर्स रिक्वाइर्मेंट थी आपकी रो मेंटियल कंजूंड और सेकिंड रिक्वाइर्मेंट थी आपकी प्राइम कॉस्ट थीक है फॉर्स रो मेंटियल कंजूंड सेकिंड प्राइम कॉस्ट फॉर्ड फैक्टरी क झाल झाल आज की क्लास हम यहींपे फिनिश करते हैं question number 5 तक कर लिया हमने question number 5 तक कर लिया हमने third मैं ने आपको homework दिया है अगर आप चाहो गत और question number 6 और question number 7 question number 8 अगर आप चाहो तो question number 6 & 7 & 8 यह तीन question आप homework में ट्राई कर सकते हूँ बिल्कुल एजिल हो जाएंगे क्योंकि totally format based है आज अगर हम एक बार format याद कर लें अपना पूरा का पूरा तो पूरा format क्या है सबसे पहले opening stock of raw material plus purchases plus carriage inward या freight inward minus closing stock of raw material raw material consumed आजएगा add करेंगे direct wages add करेंगे direct expenses prime cost आजएगा add करेंगे उसके अंदर factory overhead तो gross factory cost पता चलेगा then उसमें हम adjustment करेंगे work in progress की add करेंगे opening work in progress minus करेंगे closing work in progress तो हमारे पास net factory cost आजएगा उसमें हम add करेंगे administration over तो हमारे पास आएगा cost of production उसमें हम adjustment करेंगे finished goods की add करेंगे opening stock of finished goods तो हमें मिलेगा cost of goods available for six माइनस करेंगे closing stock of finished goods तो हमें मिलेगा cost of goods उसमें हम add करेंगे selling overhead तो total cost, add करेंगे profit margin तो हम अपनी sales पे पहुंच जाए साथ में हमने ये भी देखा कि closing stock of finished goods की calculation कैसे की जए amount में अगर वो missing हो तो तो एक simple formula cost of production divided by number of units produced multiply by closing stock units cost of production divided by number of units produced जो है ये इतना formula है cost per unit का साथ में अगर question में unit भी missing हो तो हमारे पास एक equation है unit produced is equal to unit sold plus closing stock unit minus opening stock unit तो कोई भी unit अगर missing होगी closing हो, production हो, sale हो तो वो हम इस equation से solve करके चल सकते हैं question number third आपका homework है आगे अगर आप करना चाओ 6, 7, 8 भी try कर सकते हैं बाकि हम next class में इसी जप्र को continue करेंगे तैंक यू 1, 5, 5 5, 6, 4, 6, narrative अईम Donc करेंगे तो ऊग्र को to करेंगे करदें सेफेंगे इसमार करेंगे करें 12, करेंगे झाल झाल